चलो अब खाना वाना खा लिया जाए, खाने का टाइम भी हो गया है। यहीं मंगा लेती हूँ लक्ष्मी बहू से, यहीं खा लूँगी। बहू बेटा खाना वाना बन गया हो तो लाओ खाया जाए भाई, बहुत भूख लगी है।
ऐसे खाली खाली बैठ के मजा नहीं आ रहा है। एक काम करते हैं, एक एक कॉफी हो जाए फिर अंताक्षरी खेलते हैं। ये बात तो प्रिया एकदम तुमने ना गजब की बोली है, सही बोल रही हो। हाँ हाँ ठीक है, एक काम करना, मैं तो कॉफ़ी पीती नहीं हूँ तो मेरे लिए चाय बना लाना। तुम दो में से जो भी जाए कॉफ़ी बनाने तो मेरे लिए चाय बना के ले आना, ठीक है ना? पर कॉफ़ी बनाने जाएगा कौन? मैं तो देखो काम कर कर के थक गई हूँ, अभी मैंने खाना भी नहीं खाया है, तो मैं तो जाने वाली नहीं हूँ। अरे मेरे तो पैर में दर्द हो रहा है, मैं सोच रही थी आप चली जाओ।
अरे कहाँ चली गई, खाना लेके आ, भूख लगी है।
माँ जी बुला रही है क्या? अरे दीदी रहने दीजिए, उनके पास तो पूरे दिन बस यही काम है, कहाँ चली गई, कहाँ मर गई, क्या कर रही है। माँ जी के चक्कर में मत पड़ा करो, उनका बस चले ना तो एक पल के लिए बैठने भी ना दें। कितने दिनों के बाद अपन लोग एक साथ बैठे हैं, लेकिन फिर भी ना माँ जी को पता चल गया होगा पक्का कि अपन लोग फुर्सत में बैठे हैं, तो सोच रही होंगी कैसे बैठ गई ये तीनों एक साथ, इनको काम बताया जाए। आप नहीं जानती हैं। अरे हटो छोटी, कोई काम होगा तभी बुला रही हैं। वो ऐसा काम कभी नहीं करती हैं कि तीनों को बैठे देख लेंगी तो उनको बुरा लगेगा, ठीक है ना? वो तो खुद ही कहती रहती हैं फ्री टाइम पे ना आराम किया करो, पूरे दिन काम में मत लगी रहा करो। तुम तो पता नहीं क्या क्या माँ जी के बारे में सोचती हो। हाँ तो ठीक है, मैं तो कॉफ़ी बनाने जा रही हूँ, आप ही देख लो जो कोई हो।
हाँ हाँ ठीक है, मैं जा रही हूँ, जब तक तुम कॉफ़ी और चाय बना के रखो।
हम सोच रहे थे कि दीदी से चाय और कॉफ़ी सब बनवा लेंगे, लो उठी और मटक के चली गई। ये तो अपना बचत तुरंत ही निकाल लेती हैं। अरे तो क्या हुआ छोटी दीदी, वो तो पूरे दिन चाय कॉफ़ी बनाती रहती हैं, आज जाइए आप बना के लाइए। अरे यार तू तो जानती है ना प्रिया, मैं जब थक जाती हूँ ना मेरा मन किसी चीज़ में नहीं लगता। तू चली जाए मेरी बहन, तू बना लाना, मैं तेरी दीदी नहीं हूँ, फिर मैं तुझे भी बना दूंगी। चली जा मेरी प्लीज मेरी बहन, मेरी बिटिया रानी। अच्छा काम करवाने के लिए बिटिया रानी है, और थोड़ा सा अगर हमसे काम बिगड़ जाता है तो कैसे बोलती हैं आप? रहने दीजिए दीदी, आप ना वो होता है ना जो क्या बोलते हैं उसको, वो जो कलर बदलता है, उससे भी ज़्यादा है। हाँ तूने मुझे गिरगिट बना दिया, मतलब मैं कलर बदलती हूँ। ए देखो तो कैसी बात कर रही हो प्रिया, मैंने ये तो नहीं बोला कि आप गिरगिट हैं, मुझे क्या पता, मैं तभी तो बोल रही हूँ कि वो जो कलर बदलता है भाई, पल में सोलह पल में पासा, वो वाला हाल आपका है। चल छोड़ना, मुझे गिरगिट गिरगिट मत बना, कॉफी नहीं बनानी है मत बना, मैं बना लूंगी।
पर उल्टे सीधे नाम तो मत दे। अच्छा ठीक है, सॉरी नहीं दूंगी। उठिए फटाफट फिर बना के लाइए। जा रही हूँ ना, तेरी कॉफ़ी में ना मिर्च डाल के लाऊंगी, तब तुझे पता चलेगा मुझे गिरगिट बोलने वाली। तू तो मेरी बहन कभी नहीं हो सकती है, ना मेरा बच्चा हो सकती है, दुष्ट कहेंगी। क्या हुआ छोटी दीदी, कुछ बोली क्या? <laughs> मैं क्या बोलूँगी, जा रही हूँ, सोच रही हूँ जाऊँ जल्दी से, जब तक दीदी वापस आएंगी तब तक बना देती हूँ। तो जाइए, चाय कॉफ़ी की जगह आप बातें बना रही हैं, बातें थोड़ी ना पीनी है कि खानी है, चाय कॉफ़ी बनाइए। हाँ जी, आप बुला रही थी क्या?
अरे कब से बुला रही हूँ गला फाड़ फाड़ के, सुनाई नहीं देता क्या? भूख लगी है, खाना वाना मिलेगा या नहीं मिलेगा ये भी बता दो।
अरे सॉरी माँ जी, हमने सुना नहीं, वो रूम में अंदर बैठे थे, ऐसी बातें कर रहे थे तो बस वहाँ सुनाई नहीं दिया। जब आवाज़ गई तब हमने सुना, तब भाग के आए।
और ये सीटी काहे की लग रही है, अभी खाना नहीं बना क्या है? अभी कुकर ही चढ़ाए हो? वाह क्या बात है।
नहीं माँ जी, खाना तो कब का बन गया, वो बाजू वाली दीदी कुछ बना रही होंगी, उनके यहाँ सीटी लग रही है। अपना खाना तो बन गया, लाऊं खाना?
हाँ हाँ ठीक है, जाओ लेके आओ। दादी ने खा लिया?
हाँ दादी ने खा लिया, आप ही बची हैं, आप भी खा लीजिए, फिर हम लोग भी खाएं।
चलो कोई बात नहीं, उनको भी बुलाओ, प्रिया सुनता को, और तुम भी आओ, खाना लेके आओ, साथ में खाते हैं सब लोग, काहे के लिए अलग अलग भागोगी।
ठीक है माँ जी।
मम्मी, ओ मम्मी।
हाँ फिर लड़कर आ गई क्या ससुराल से?
अरे मम्मी, आपने ना मेरी ऐसी कंजड़ों में शादी करी कि मेरी जिंदगी जट हो गई, जिंदगी खराब हो गई।
क्यों, क्या हुआ?
अरे क्या बताऊं मम्मी, छोटी छोटी बातों पे लड़ते हैं।
अरे कौन सी छोटी बात बताएगी?
मम्मी एक बात बताओ, ये कोई लड़ने की बात है? मैंने बस छह महीने से खाना नहीं बनाया। सच बता रही हूँ, मौत आ रही है मौत, बाहर से खाना मंगाते हुए। बस ज्यादा नहीं, एक साल से कपड़े नहीं धोए हैं। पता है मम्मी, ड्राई क्लीन में कपड़े धुलवाने में मौत आ रही है इनको। बस ज्यादा नहीं, डेढ़ दो साल से मैंने घर की सफाई नहीं करी। बस छोटी छोटी बातों पे लड़ते हैं, मेरी जिंदगी खराब हो गई। एकदम से तंग आ गई हूँ मम्मी। मैं बता रही हूँ, अपने दामाद को समझा लो अच्छे से, वरना टक्कर मार के ना उनकी नक्सड़ी फक्सड़ी सब फोड़ दूंगी।
दिशा, एक महीने में तू पच्चीस बार लड़के आती है घर में, तुझे अच्छे से ससुराल में रहते नहीं बनता है? मक्कारी करती घूम रही है।
अरे तो मम्मी, मैं इनके बाप की नौकर हूँ क्या? ये आपका दामाद पता नहीं अपने आप को क्या समझता, बड़ा नवाब बना घूमता रहता है। और तो और सुनो तो मम्मी, सुबह सुबह उठा देगा, बोलेगा चल उठ चाय बना। अरे मैंने कहा तू खुद बना लेना चाय। चलो ठीक है चाय बना दूंगी, तो बोलेगा खाना दो, खाना दे दूंगी तो कहेगा बर्तन धो लो, बर्तन धुल दूंगी तो कहेगा मेरे कपड़े धुल दो, कपड़े धुल दूंगी तो कहेगा प्रेस कर दो, प्रेस कर दूंगी तो बोलेगा अलमारी में रख दो, हैं? और अलमारी में रख दूंगी तो फिर कहेगा कि वो मेरे।
गंदे वाले कपड़े हैं उनको फुला दो निरमा डाल के, वो फुला दूंगी तो फिर कहेगा चलो उठो सफाई करो। बस ऐसे ही करता रहता है। बताओ क्या करूं? ऐसा चिलगोजा आदमी ढूंढा आपने मेरे लिए, मेरी जिंदगी झंड कर दी आपने।
हे राम जी, क्या हो रहा है? दीदी ऐसे क्यों गुस्से में आ गई? माँ जी क्या हो गया?
अरे क्या बताऊं लक्ष्मी बहू क्या हो गया, देखना इसके कारनामे हैं। मुश्किल से अगर एक महीने सही से रह ले ससुराल में तो बहुत बड़ी बात है, बहत्तर बार लड़के भगाती है, हैं?
<laughs> कोई बात नहीं माँ जी, आ जाने दो, आपकी तो बेटी है, तो आ गई है तो क्या हुआ, यहाँ पे कौन काम की कमी है। <laughs> यहाँ भी तो काम बहुत है, तीन से चार हो गई। क्यों ननद भाई?
देखो मम्मी, अपनी बहू को समझा लो, नहीं जब मैंने आपके दामाद को नहीं छोड़ा है तो बहू को तो और नक्सीर पक्सीर टक्सीर सब तोड़ दूंगी पकड़ के।
कितना मुंह चलाती हो बताओ, हैं?
अरे माँ जी रहने दीजिए, छोड़ दीजिए, कोई बात नहीं है।
इसको कैसे छोड़ दूं, ये ना घर की भली है ना कहीं की, ना मायके ना ससुराल, इसकी कहीं नहीं पटती है।
मम्मी जी आप मुझे चाहे मार डालिए यहीं पे, लेकिन नहीं मानूंगी तो नहीं मानूंगी, ऐसी ही बोलूंगी, जो दिखाई दे वो कर लो।
नहीं मानेगी तू? मैं भी तेरी मम्मी हूँ, मना के ही रहूंगी। तू कितनी अपरबला हो गई है, रुक जा मैं तुझे देखूं। काम नहीं करेगी तू, हैं? एक साल से तूने कपड़े नहीं धोले, छह महीने से तूने खाना नहीं बनाया है, रुक जा, अब तू यहाँ डेली काम करेगी।
<laughs> छोटी, ये कौन सा तमाशा है, तुम हंस रही हो खड़े होके, हैं? अपने दिन भी याद कर लो, नहीं है याद या फिर हम दिलाएं? हुँ? जब लोग दूसरों पे हंसते हैं ना तो एक दिन वो खुद ही हंसी बन जाते हैं, खुद का मजाक फिर खुद ही बना लेते हैं। ठीक है ना छोटी? तो हंसने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है तुमको, और ये सब ड्रामे ना करो तो ही अच्छा है। वो माँ बेटी का रिश्ता है, माँ बेटी का वो है, वो तो वो निपट लेंगे खुद ही। तुम दूसरों के बीच में मज़े मत लो, समझी ना?
क्यों, आपको क्या दिक्कत हो रही है दीदी? हैं? हम हंस रहे हैं ना तो हमने आपका मुंह तो पकड़ा नहीं, आप भी हंसिए। जब लोग तमाशा दिखाएं तो देखना भी चाहिए ना।
लक्ष्मी बहू सही बोल रही है सुनता बहू, जब लोग तमाशा बनाए तो तमाशा देखना चाहिए। ये मेरी बेटी है ना जो, ये बहुत तमाशेबाज है, बहुत तमाशा करती है।
अरे माँ जी, छोटी से भी बड़ा कोई तमाशेबाज होगा क्या? बताइए ज़रा हमें, जो आप दीदी को डांट रही हैं। मारने से और डांटने से कुछ नहीं होता, आराम से बैठ के समझाइए तो सब समझ जाएंगे।
दीदी एक बात बोले ना, हमसे ज़्यादा ना ओवर रिएक्टिंग ना किया करो, ठीक है ना? ज़्यादा अच्छी और भोली बनने की कोशिश में मत रहा करो। हम हंस रहे हैं, आपको क्या दिक्कत हो रही है? हंसेंगे, हमारा मुंह पकड़ लेंगे क्या आप बताइए?
लो हंसेंगे। <laughs> क्या करोगी? हंसो, खूब हंसो, मेरा कुछ नहीं जाएगा। तुम अपनी करनी भरनी बना रही हो, हंसो। दो चार और किराए से मंगा लो पैसे दे के हंसने के लिए, जो थक जाओ हंसते हंसते। माँ जी आप दीदी को छोड़िए।
ले लो मजे, ले लो, जिसको जितने लेने हो। वक्त आने पर ना एक एक चीज का हिसाब लूंगी, किसी को नहीं छोड़ूंगी, देख लेना।